Hello guys and welcome to my YouTube channel technical friend. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने Redmi Note 11 Pro के फ़ोन में Charging Animation कैसे सेट करेंगे। तो गाइस जैसे आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगाएंगे तो आपको एक गजब सा एनिमेशन शो होगा। सबसे पहले दोस्तों अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करिए। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है mega charging animation. Mega charging animation search करने के बाद यही वाला एप्लीकेशन आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है, डाउनलोड कर लेना है। पाँच लाख से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। काफ़ी अच्छा जो एप्लीकेशन है एनिमेशन सेट करने के लिए। सिंपली इसको डाउनलोड करने के बाद अपने फ़ोन में ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर से नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना। अब यहाँ पे आपको डन का ऑप्शन मिल चुका है, डन के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप लोग डन के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को सामने कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। आपको अपना इंटरनेट बंद रखना है, वरना आपको यहाँ पे ऐड शो होगा। इसके बाद यहाँ पे स्टार्ट का ऑप्शन है, स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे सेट अलार्म का ऑप्शन है, सेट अलार्म पर क्लिक करके आप अलार्म लगा सकते हैं। जैसे ही आपकी बैटरी सौ परसेंट चार्ज हो जाएगी तुरंत आप लोगों को जो अलार्म सुनाई देगा, आपके फ़ोन में अलार्म बजना चालू हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोगों को एनिमेशन का ऑप्शन मिलता है। सिंपली हमें एनिमेशन लगाना है तो एनिमेशन के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। एनिमेशन के ऑप्शन पर क्लिक करते ही सबसे ऊपर आप लोग देखिएगा अनेबल Charging Animation का ऑप्शन है, इसको ऑन कर लेंगे। अब इसको ऑन करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे तमाम जो है एनिमेशन आप लोगों के सामने शो हो रहे हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये कुछ इस तरीके से एनिमेशन शो होगा। किसी और एनिमेशन पर क्लिक करते हैं या हमारा फ़ोन चार्जिंग में लगाने के बाद ये वाला एनिमेशन शो होगा। और फाइनली जो यहाँ पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं फायर वाला एनिमेशन काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसको चलिए अप्लाई कर दे रहे हैं। यहाँ पे बीच में देख सकते हैं राइट का निशान है, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से टाइम सेट कर सकते हैं, हमेशा शो होना चाहिए या दस सेकंड बीस सेकंड, यहाँ पे टाइम भी वगैरह आप लोग सेट करना चाहते हैं सेट कर सकते हैं। मैं यहाँ से दस सेकंड कर दे रहा हूँ, जैसे अपने फ़ोन को चार्ज में लगाएंगे दस सेकंड शो होगा। अप्लाई के बटन पर क्लिक कर देते हैं। अब फाइनली हमारे फ़ोन में अप्लाई हो चुका है एनिमेशन। अब चलिए अपने फ़ोन को जो है चार्ज में लगाते हैं और देखते हैं कैसा एनिमेशन शो हो रहा है तो और हमारा फ़ोन देखने में कैसा लग रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं Charging Animation कुछ इस तरीके से शो हो रहा है अपना फ़ोन जो चार्ज में लगाने के बाद। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए।